नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने channel study with HP SWAMI पर, जहां पर आपको हर दिन हाई कोर्ट, एसएससी इत्यादि विभागों हेतु समय पर DICTATION उपलब्ध करवाया जाता है। दोस्तों, आज का यह DICTATION 60 शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होने से पहले इस DICTATION के कुछ महत्वपूर्ण OUTLINE जो आपको सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, मैं इन OUTLINE को डिक्टेट करूंगा और आप मेरे साथ इन OUTLINE को दोहराएंगे। आज के OUTLINE स्टार्ट होंगे 2 सेकंड बाद। स्टार्ट। वास्तविक, व व क तीनों को एक साथ लिखा गया है। बातचीत, बात को च से काटा गया है। दुनिया, द बना करके उसके ऊपर ऊ की मात्रा लगाई गई है। भारत, उल्टा भ बना करके उसके नीचे छोटा डॉट लगाया गया है। पाकिस्तान, प को क से काटा गया है। शनिवार, स न बना करके उनके नीचे व बनाया गया है। हमलावर, है को व र से काटा गया है। सबसे बड़ी, सबसे बनाकर के स को ब से काटा गया है। मुश्किल, मैं को क ल से काटा गया है। अलग थलग, अलग बनाकर के ग को थ से काटा गया है। दोस्तों, ये थे आज के कुछ महत्वपूर्ण OUTLINE। आज का DICTATION 60 शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होगा 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर घटनाक्रम तेजी से शांति की दिशा में घूम रहा है। पेंगोंग झील इलाके से चीन और भारत की सेनाएं पीछे हट चुकी हैं। शनिवार को दोनों देशों के कोर कमांडरों की 10वें दौर की बातचीत में तनातनी वाले डेपसांग, हॉट स्प्रिंग, गोगरा और डेमचक इलाकों से भी सेनाएं पीछे हटाने पर मंत्रणा की गई। संकेत सकारात्मक हैं। बातचीत से पहले चीन के इस कबूलनामे को नया पैंतरा माना जा रहा था कि गलवान की हिंसक झड़प में उसके 5 फौजी मारे गए थे।
शुक्र है बातचीत में कबूलनामे की कड़वाहट महसूस नहीं हुई। अगर कुछ और इलाकों से सेनाएं हटाने का रोडमैप तैयार होता है तो यह एलएसी पर शांति बहाली का एक और सार्थक कदम होगा। करीब नौ महीने से तनी चीन की गर्दन में लचीलापन पैदा करना भारत की बड़ी कूटनीतिक जीत है। एलएसी पर चीन के हमलावर रुख का कड़ा जवाब भारत ने उसके खिलाफ आर्थिक पाबंदियां बढ़ाकर दिया। दुनिया में सबसे बड़ी आर्थिक ताकत बनने के सपने देखने वाले चीन के लिए भारत जैसे विशाल देश की पाबंदियों की परवाह नहीं करना मुश्किल है। अंतरराष्ट्रीय स्तर पर भी वह अलग-थलग पड़ता जा रहा है। वह भारत के पड़ोसी देशों पाकिस्तान और नेपाल को भले अपने पक्ष में करने में कामयाब रहा और किसी देश का समर्थन हासिल नहीं कर सका। अमेरिका के साथ उसका पहले से छत्तीस का आंकड़ा है। Britain, Australia, Japan, Canada, Vietnam और फिलीपींस के साथ भी उसके रिश्ते अच्छे नहीं हैं। उसकी चिंताओं और चालों में रूस की भी कोई दिलचस्पी नहीं है। चीन के विदेश मंत्री ने पिछले साल अगस्त-सितंबर में इटली, नीदरलैंड, नॉर्वे, फ्रांस और जर्मनी का दौरा किया था। दौरे का असली मकसद यूरोपीय संघ का समर्थन हासिल करना था, लेकिन तुषारापात हो गया। दक्षिण चीन सागर में हमलावर रुख को लेकर इन देशों ने चीन को जमकर फटकारा। इसके बाद चीन की अकड़ ढीली पड़ने लगी थी। पूर्वी लद्दाख के सीमावर्ती इलाकों से सेनाएं पीछे हटने से बेशक भारत और चीन के बीच तनाव घटेगा, लेकिन सीमा विवाद के स्थायी हल की मंजिल फिलहाल दूर है। चीन ने पिछले नौ महीनों के दौरान एलएसी पर जो हरकतें की, उनसे आपसी भरोसे की दरार और चौड़ी हुई है। चीन जिस तरह बार-बार पलटी मारता है, उससे भरोसे की पुख्ता जमीन तैयार नहीं हो पाती। एक दूसरे के दावों और एलएसी का सम्मान करते हुए दोनों देश बातचीत का सिलसिला जारी रखें तो भविष्य में भरोसे की कोई सूरत पैदा हो सकती है। पूर्वी लद्दाख से सेनाएं हटने की प्रक्रिया के दौरान भारत को चीन के कदमों पर सतत निगरानी रखनी होगी। चीन अगर भरोसा तोड़ने में माहिर है तो उसे अच्छी तरह समझा देना होगा कि यह उन्नीस सौ बासठ का भारत नहीं है। सीमाओं पर अब धोखे की एक चिंगारी भी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। समाप्त।